तो दोस्तों हम लोग टाइमर की बात कर रहे थे, यहाँ पर भी देखिए टाइमर अब आपको बहुत क्लैरिटी के साथ दिखाया गया कि टाइमर किस तरीके से वर्क कर रहा है। कूलिंग ऑप्शन चल रहा है, तीन नंबर से सप्लाई चार नंबर को जा रही है। ये सप्लाई कंटिन्यूसली शिफ्ट होती रहेगी हीटिंग और कूलिंग के लिए, कभी हीटिंग पे जाएगी कभी कूलिंग पे जाएगी। अब ये नंबर हो सकता है डिफरेंट हो, हो सकता है एक नंबर आपका हीटर के लिए हो, किसी किसी कंपनी में एक नंबर हीटर के लिए होता है, दो नंबर जो है वो हमारा इसके टाइमर के मोटर के लिए काम करता है, किसी कंपनी में ये दो नंबर टाइमर मोटर के लिए काम करता है, एक नंबर हीटर के लिए होता है। तो ये आप वहाँ पे जाके आसानी से चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से हर आठ घंटे के बाद या दस घंटे के बाद, डिपेंड करता है कौन सा टाइमर यूज़ हुआ है, ये सप्लाई हीटर को ट्रांसफ़र होगी, कूलिंग को ट्रांसफ़र होगी, हीटर को ट्रांसफ़र होगी। और इसको पार्टिसिपेट करने के लिए हमारा बाईमेटल माइनस पाँच पे ऑन होगा और प्लस दस पे ऑफ होगा। बाईमेटल के साथ में एक फ्यूज़ भी दिया रहता है जो कि एवरेज सत्तर बहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड का होता है। अगर कभी बाईमेटल काम नहीं करता है तो वो फ्यूज़ उड़ जाता है और सप्लाई को डिस्कनेक्ट कर देता है हीटर की, क्योंकि मान लीजिए बाईमेटल को तेरह डिग्री पे ऑफ होना है या पंद्रह डिग्री पे ऑफ होना है और वो ऑफ उसने नहीं किया, चिपक गए उसके जो भी पॉइंट्स थे, तो टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। होगा क्या कि एक कंडीशन ऐसी आएगी कि हो सकता है रेफ्रिजरेटर में आग लग जाए, तो उससे बचाने के लिए यहाँ पे फ्यूज़ का इस्तेमाल किया जाता है। तो कभी अगर फ्यूज़ उड़ा है तो ये कंफर्म है कि बाईमेटल ख़राब हुआ होगा, उसके बाद ही फ्यूज़ उड़ेगा। थैंक यू दोस्तों।